Hello my dear students, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम लोग कुछ प्रोग्राम्स बनाएंगे जिसमें For Loop की प्रैक्टिस होगी और हम समझेंगे कि इन सारे प्रोग्राम्स को किस तरीके से बनाया जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है write a program to input, write a program to print one to n natural numbers using for loop n input by the user. इस क्वेश्चन का कहने का मतलब है कि आपको एक से लेके उस नंबर तक काउंटिंग प्रिंट करानी है जो नंबर यूज़र इनपुट करेगा। मतलब ये कि हम यूज़र से एक नंबर का इनपुट लेंगे और यूज़र जो नंबर डालेगा हमें वन से लेके उस नंबर तक की काउंटिंग को डिस्प्ले करना है। चलिए तो करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो इसमें लिखा है कि गिनती यानी कि काउंटिंग वन से तो प्रिंट करानी है, लेकिन कहाँ तक करानी है ये हमें पता नहीं है। ये यूज़र जो वैल्यू डालेगा वहाँ तक करानी है। इसका मतलब है कि यूज़र से हमें पहले एक इनपुट लेना पड़ेगा, उससे पूछना पड़ेगा कि आप कहाँ तक की काउंटिंग प्रिंट करना चाहते हो। यूज़र जो नंबर डालेगा फिर हम वन से लेकर उस नंबर तक की काउंटिंग को डिस्प्ले करेंगे। तो ऐसा करने के लिए प्रोग्राम में समझ में आ रहा है कि सबसे पहले हमें एक नंबर का इनपुट लेना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर एक नंबर का इनपुट लेते हैं। तो हमने लिया n is equal to int और ब्रैकेट में इनपुट फंक्शन का यूज़ करके हम इनपुट लेंगे। यहाँ पे लिखेंगे एंटर अ नंबर। यूजर से एक नंबर मांग रहे हैं तो हमने एक मैसेज दे दिया। ये इनपुट फंक्शन कैसे काम करता है ये हमने एक इनपुट वाले वीडियोस में बताया हुआ है, जिसमें हमने बताया है कि हर टाइप की वैल्यू का इनपुट कैसे लेते हैं। तो वो वीडियो आप ज़रूर देख लें जाके, हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक देंगे जहाँ से आपको पता लगेगा कि ये जो लाइन है वो कैसे काम कर रही है। ओके, तो हमने यहाँ पर एक नंबर का इनपुट मांग लिया, n equal int input enter a number. तो यूज़र को एक मैसेज मिलेगा रन टाइम पे कि एंटर अ नंबर। यूज़र एक नंबर डालेगा और वो चला जाएगा एन के पास। अब हमें ये पता चल चुका है यूज़र ने जो इनपुट किया है वो एन के पास है, और अब हम वन से लेके उस नंबर तक की काउंटिंग प्रिंट कराएंगे जो यूज़र ने इनपुट किया है। तो ऐसा करने के लिए हमें समझ में आ रहा है कि अगर आपको काउंटिंग प्रिंट करानी है तो लूप लगाना पड़ेगा। तो लूप चलेगा तो वन से, लेकिन चलेगा कहाँ तक, तो यूज़र ने जो नंबर डाला है वहाँ तक चलना है। तो वो नंबर जो यूज़र ने इनपुट किया है वो है एन के पास। तो हम अपना जो लूप है वो स्टार्ट तो करेंगे वन से, लेकिन एंडिंग पॉइंट हमें पता नहीं है और वो वैल्यू एंडिंग पॉइंट वाली एन के पास है। तो हम अपने लूप को चला देंगे वन से लेके एन तक। चलिए चलाते हैं। तो हम लिखेंगे फॉर I in range. तो हम लिख दिए फॉर I in range और इसके ब्रैकेट में हम यहाँ पर इसकी रेंज देंगे। तो हम लिखेंगे ब्रैकेट में वन कॉमा एन। तो आपको पता होगा कि हमें एक एक्स्ट्रा लूप चलाना पड़ता है, तो हम यहाँ पे कर दिया एन प्लस वन, ताकि लूप पूरा वहाँ तक चल सके जहाँ तक यूज़र की रिक्वायरमेंट है। उसके बाद हमने यहाँ पर एंटर किया तो हमें एक से लेके एन तक के नंबर्स को डिस्प्ले करना है। तो हमें एक वेरिएबल चाहिए जिसको हम प्रिंट करेंगे, एक ऐसा वेरिएबल जिसके पास लगातार वैल्यू आए one two three four five six. तो आपको पता होगा कि लूप के चलते ये आई का जो वेरिएबल होता है उसके पास एक एक करके वैल्यू आती है। जिसको जिसको ये चीज़ नहीं पता है वो कृपया For Loop का जो वीडियो है उसको जाके देखें आगे, तो उनको क्लियरिटी आएगी कि कैसे आई के पास सारी वैल्यू आती हैं। तो यहाँ पर जो प्रिंट फंक्शन है हम यहाँ पे आई को यूज़ करेंगे और इससे हमारी सारी वैल्यू डिस्प्ले होती आएंगी। तो ये हमने लूप चलाया है वन से लेके N plus one. Suppose user ने एन में डाला है फाइव, तो ये लूप चलेगा वन से लेके सिक्स तक। तो आपको पता है एक कम चलता है, तो ये लूप चलेगा वन से लेके फाइव तक और ये सारी वैल्यूज़ को डिस्प्ले करेगा, क्योंकि आई के पास वन बाई वन पहले वन, फिर टू, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव आएगा। चलिए इस प्रोग्राम को हम लोग रन करेंगे तो हम एफ आई प्रेस करेंगे। जैसे ही हमने एंटर किया तो यहाँ पर देखेंगे हम ज़रा ध्यान से, तो हमें ये से हमसे ये वो एक नंबर मांग रहा है। यहाँ पे लिखा हुआ है एंटर अ नंबर, तो हम यहाँ पे एक नंबर देंगे, जैसे कि हमने दिया टेन। तो हम देखेंगे कि हमारा जो काउंटिंग है वो, चलिए तो इस प्रोग्राम को रन करते हैं और देखेंगे कि हम इसमें हमारी जो काउंटिंग है वो वन से लेकर टेन तक प्रिंट होगी। तो हमने एफ आर आई प्रेस किया, तो जैसे ही हमने एफ आर आई प्रेस किया यहाँ पर हमसे नंबर मांग रहा है, जैसे कि हमने डाल दिया एट, तो हम देखेंगे कि वन से लेकर एट तक की हमारी काउंटिंग डिस्प्ले होने वाली है। तो देखिए यहाँ पर वन से लेकर एट तक की काउंटिंग प्रिंट हो गई। तो कुछ इस तरीके से ये प्रोग्राम में क्या हो रहा है, जो भी नंबर हम यूज़र डाल रहा है वो हमारा जो प्रोग्राम है वन से लेकर उस नंबर तक की काउंटिंग को डिस्प्ले कर रहा है। तो समझ में आ गया होगा आपको। जल्दी चलिए करते हैं हम लोग दूसरे क्वेश्चन को सॉल्व। तो दूसरे क्वेश्चन में लिखा हुआ है write a program to input even natural numbers between one to n using for loop n input by the user. इस वाले में हमें वन से लेके उस नंबर तक के इवन को डिस्प्ले करना है जो यूज़र ने इनपुट किया है। तो इस क्वेश्चन में भी हमें समझ में आता है कि यूज़र से हमें एक नंबर का इनपुट लेना पड़ेगा। यूज़र जो नंबर देगा वन से लेके उस नंबर तक के सारे इवन वैल्यूज़ को डिस्प्ले करना होगा। तो ये काम कैसे करेंगे, तो इसमें भी हमें समझ में आता है कि हमें सबसे पहले एक नंबर का इनपुट लेना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पर ये जो लाइन लिखी है ये यही वाली चल जाएगी, n int input enter a number. User एक नंबर देगा एन में, और अब हम अपना जो लूप है वो वन से लेके एन तक चलाएंगे। तो जैसा हमने पहले में चलाया था इसमें भी हमें बिल्कुल सेम सेम करना पड़ेगा, one comma n plus one. ऐसा करने से क्या होगा, हमारा जो लूप है वो वन से लेके उस नंबर तक चलने के लिए तैयार है जो यूज़र ने इनपुट किया है। लेकिन इस क्वेश्चन में अंतर ये है कि इस क्वेश्चन में उसने बोला है कि आपको वन से लेके एन तक के सभी नंबर को डिस्प्ले नहीं करना है, सिर्फ उनको डिस्प्ले करना है जो इवन है। तो अभी जितना कोड लिखा हुआ है इससे क्या होगा, वन से लेके एन तक के सारे नंबर डिस्प्ले होंगे, क्योंकि यहाँ पर प्रिंट आई लिखा हुआ है और यहाँ पर one comma n plus one लिखा है। तो हमें पता है आई के पास वन बाई वन वैल्यू जाएगी और उसको वो डिस्प्ले करेगा। तो हम इस काम को कैसे कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, इस प्रिंट को कंट्रोल करेंगे, इसको एक इफ़ के अंदर रख देंगे कि ये जो प्रिंट है ये तभी चले जब आई इवन हो। तो हम एक कंडीशन लगाएंगे इफ़ यदि आई मॉडुलस टू इक्वल इक्वल ज़ीरो होता है, मतलब अगर आई टू से कम्प्लीटली डिविजिबल है तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी, क्योंकि मॉडुलस रिमाइंडर देता है। तो आई को टू से डिवाइड कराने पर अगर उसका रिमाइंडर ज़ीरो आता है तो ये कंडीशन को ट्रू कर देगा और ये आई को प्रिंट कर दें। तो हम इस प्रिंट को इफ़ के अंदर कर देंगे, अभी ये इफ़ के बाहर है तो कुछ इस तरीके से अभी ये प्रिंट इफ़ के अंदर है। और इस प्रोग्राम को हम अगर रन कराएंगे तो एक से लेके एन तक के इवन वैल्यूज़ डिस्प्ले हो जाएंगी। तो चलिए इसको रन करते हैं। यहाँ पे हमने डाला जैसे कि ट्वेल्व, तो हम देखेंगे कि एक से लेके बारह तक के, यानी कि टू से लेके ट्वेल्व तक के सारे, यानी कि वन से लेके ट्वेल्व तक के सारे इवन नंबर यहाँ पर डिस्प्ले हो चुके हैं, क्योंकि हमने ट्वेल्व डाला था। हम एक बार इसको और रन करेंगे, जैसे कि हमने इसको रन किया और यहाँ पे डाल दिया फिफ्टीन, तो हम देखेंगे कि एक से लेके पंद्रह तक के सारे इवन वैल्यू डिस्प्ले हो रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि यूज़र जो नंबर डालेगा वन से लेके उस नंबर तक के सारे इवन नंबर ये प्रोग्राम डिस्प्ले करवा सकता है। तो इस तरीके से हम वन से लेके एन तक के सारे इवन नंबर को डिस्प्ले कर सकते हैं। चलिए समझ में आ गया होगा आपको। चलते हैं तीसरे प्रोग्राम में। इसमें लिखा हुआ है write a program to print odd natural numbers between n to n using one to n using for loop. इसमें बोल रहा है कि वन से लेके एन तक के सारे ऑड नंबर को डिस्प्ले करना है। तो अगर हमें वन से लेके एन तक के सारे नंबर को डिस्प्ले करना है ऑड वैल्यूज़ को, तो सबसे पहले इसमें भी क्वेश्चन समझ में आ रहा है कि एन का यूज़र हमें इनपुट से लेना पड़ेगा। तो ये लाइन बिल्कुल अपनी जगह पे सही है, ये इनपुट वाली लाइन हमें लिखनी ही पड़ेगी। उसके बाद हमें For Loop चलाना पड़ेगा और वो For Loop वन से लेके एन प्लस वन तक चलेगा, ये भी बिल्कुल सही है। लेकिन बस हमें इसमें करना क्या है कि हमें वो नंबर डिस्प्ले कराने हैं जो ऑड हों। तो हमें इससे पहले क्या करना पड़ेगा, आई को चेकआउट करना पड़ेगा कि वो आई ऑड है कि नहीं। तो आई को ऑड चेक करने के लिए हम यहाँ पे कंडीशन लगाएंगे I modulus two equal equal one. तो हम यहाँ पे लिख देंगे I modulus two equal equal one. ऐसा लिखने से क्या होगा, जो जो आई टू से डिविजिबल होंगे और उसका अगर रिमाइंडर वन आता है तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी और वो आई डिस्प्ले हो जाएगा। तो ऐसे करके वन से लेके एन तक के सारे ऑड नंबर डिस्प्ले होने वाले हैं। तो अभी इसको हम रन कराएंगे, जैसे कि हमने एफ आई प्रेस किया और हम एंटर करेंगे तो हमने यहाँ मांग रहा है एंटर अ नंबर। हमने यहाँ पे एक नंबर दिया, जैसे कि वन से हमने यहाँ पर फिफ्टीन दे दिया। तो ये लूप वन से लेके फिफ्टीन चलेगा और वन से लेके फिफ्टीन तक के सारे ऑड नंबर यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएंगे। तो देखो यहाँ पर ये हो रहे हैं वन से लेके फिफ्टीन तक के सारे ऑड नंबर। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारा कंप्लीट हुआ। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अभी हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर में लिखा हुआ है write a program to print one to n natural numbers square values using for loop. इस क्वेश्चन में हमें एक से लेके दस तक के सभी स्क्वायर वैल्यूज़ को डिस्प्ले करना है For Loop का यूज़ करके। तो वन से लेके टेन नेचुरल नंबर्स का स्क्वायर वैल्यू प्रिंट करना है। तो इसके लिए हमें एक चीज़ समझ में आती है कि हमें अपना जो लूप है वो वन से टेन तक चलाना पड़ेगा। इसमें हमें कोई एन का इनपुट नहीं लेना है, तो हम इस लाइन को हटा देंगे। हमें यूजर से कोई वैल्यू नहीं मांगनी है, तो हमने ये लाइन हटा दी।
अब क्या करना पड़ेगा, वन से लेके टेन तक के सभी के स्क्वायर प्रिंट करने हैं, तो हमें ये जो लूप है वो वन से लेके टेन तक चलाना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे वन से लेके इलेवन तक चलाएंगे क्योंकि हमें पता है एक एक्स्ट्रा चलाना पड़ता है, उसके बेसिस पर हमने इसको इलेवन तक चला दिया। अब हमें करना क्या है इस प्रोग्राम में, हमें एक से लेके दस तक के स्क्वायर नंबर डिस्प्ले करने हैं। तो अगर हम कुछ लूप को इस तरीके से चलाएं तो हम देखेंगे कि अभी तो हमारे प्रोग्राम में सिर्फ वन से लेके टेन तक की काउंटिंग प्रिंट होगी, क्योंकि आई के पास वैल्यू होगी one two three four five six seven eight nine ten. तो यहाँ पर प्रिंट आई करने से वो प्रिंट होने वाला है, लेकिन हमें नंबर प्रिंट ना करके उनकी स्क्वायर वैल्यूज़ को डिस्प्ले करना है। तो ऐसा आप कैसे कर सकते हैं? तो स्क्वायर वैल्यू के लिए आपको क्या करना पड़ता है, नंबर का नंबर में मल्टीप्लाई करते हैं तो उसका स्क्वायर आ जाता है। जैसे कि थ्री का स्क्वायर चाहिए तो थ्री इंटू थ्री करोगे तो उसका स्क्वायर आ जाएगा। अगर आपको एट का स्क्वायर चाहिए तो आप एट इंटू एट करोगे उसका स्क्वायर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम स्क्वायर्स बना सकते हैं। तो अगर हमने थोड़ा ध्यान दिया हो तो हमें क्या करना पड़ रहा है, नंबर इंटू नंबर करना पड़ रहा है। तो अगर हम देखें कि हमें एक से लेकर दस तक के सारे नंबर्स का स्क्वायर चाहिए तो हमें नंबर का नंबर में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और वो सारे जो नंबर हैं वो आ रहे हैं आई के पास। तो क्यों ना हम यहाँ पर प्रिंट में आई इंटू आई कर दें। अगर हम ऐसा करेंगे तो हम देखेंगे कि हर बार जो आई के पास वैल्यू आएगी वो अपनी ही वैल्यू में अपने का मल्टीप्लाई करके एक स्क्वायर वैल्यू बनाएगा और उसको प्रिंट करेगा। तो चलिए इसको रन करते हैं। हमने एफ आई प्रेस किया और हमने देखा यहाँ पर देखो वन फोर नाइन सिक्सटीन, ये जो वैल्यू आई है वो वन से लेके टेन तक की सारी स्क्वायर वैल्यूज़ हैं। तो इस तरीके से हमारा यहाँ पर वन से लेके टेन तक के सारे स्क्वायर वैल्यूज़ प्रिंट हो गए। हम इसको थोड़ा एक ऐसे भी कर सकते थे कि हमारी जो स्क्वायर वैल्यू है इसको हमने एक वेरिएबल में स्टोर कर लिया हो, जैसे कि आई इंटू आई, और उसके बाद हम इस एस क्यू नाम के वेरिएबल को प्रिंट कराएं। तो ये भी सही है और ये भी सही है, दोनों तरीके से आप इसको लिख सकते हो। बस फ़र्क इतना है कि इसमें direct I into I print के अंदर लिख दिया था और इसमें हमने पहले आई इंटू आई को कि जो सॉल्यूशन है उसको एक वेरिएबल में स्टोर किया और उसके बाद उस वैल्यू को प्रिंट कराया। तो इस तरीके से अभी भी सेम आंसर आएगा, बस हमने यहाँ पर एक लाइन को इंक्रीज़ किया है इस तरीके से। तो अगर आप चाहते हो कि नंबर भी आए और उसका स्क्वायर भी आए तो आपको पता है कि नंबर है वन टू थ्री फोर फाइव, वो हमें आई से मिल सकता है। तो हम लिखेंगे आई कॉमा और एस क्यू। अगर आप चाहते हो कि दोनों के बीच थोड़ा स्पेस आए तो आप डबल कोट्स में यहाँ पर थोड़ा स्पेस दोगे और फिर कॉमा लगा दोगे। तो आई से सारी वैल्यूज़ प्रिंट होंगी, यहाँ से स्पेस प्रिंट होंगे उनके बीच में और एस क्यू से उसकी स्क्वायर वैल्यू डिस्प्ले हो जाएगी। तो हम चलिए इसको रन करते हैं तो हम देखेंगे कि नंबर के साथ साथ अभी स्क्वायर वैल्यूज़ भी आ रही हैं। तो कुछ इस तरीके से नंबर और उनके स्क्वायर्स आ गए हैं। तो समझ में आ गया होगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। इसमें लिखा है write a program to print one to n natural numbers cube values using for loop. इसमें For Loop का यूज़ करके हमें वन से लेके एन तक के सभी क्यूब चाहिए। तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें लिखा है n input by the user. तो हमें सबसे पहले प्रोग्राम में एन का इनपुट लेना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे एन इंट ब्रैकेट में इनपुट और यहाँ पर हम डाल देते हैं एंटर आ नंबर। उसके बाद यहाँ पर डबल कोट्स ब्रैकेट क्लोज, एक और ब्रैकेट क्लोज। तो इससे क्या होगा, एन का इनपुट यूजर से लेना था तो हमने क्या किया, यहाँ से एन का इनपुट यूजर से ले लिया। अब इसमें हमें करना क्या है कि यूज़र जो नंबर डालेगा वन से लेके उस नंबर तक के सारे क्यूब डिस्प्ले करने हैं। तो उसके हिसाब से हमें जो लूप है वो चलाना तो वन से है, लेकिन अब की बार एलेवन तक नहीं चलाना है, एन तक चलाना है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे एन प्लस वन, तो ये वन से लेके एन तक लूप चला देगा। अब हमें क्या चाहिए, वन से लेके एन तक के क्यूब चाहिए। तो क्यूब का मतलब होता है उस नंबर का थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई, यानी कि अगर फोर का क्यूब चाहिए तो हमें four into four into four करना पड़ता है, यानी कि नंबर का थ्री टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे और जो वैल्यू आती है वो क्यूब वैल्यू कहलाती है। तो जैसे स्क्वायर में हमें टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना होता है, यहाँ पर थ्री टाइम मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पर अगली लाइन लिख देंगे, सपोज हमने वेरिएबल का नाम लिया क्यू, तो Q equal to I into I into I. अगर हम ऐसा कर देंगे तो क्या होगा, आई के पास one two three four five आ रहा है और यहाँ पर वो फिर उन तीनों का आपस में मल्टीप्लाई करके एक वैल्यू बनाएगा और वो क्यू में जाएगा। जैसे कि मान लो आई के पास अगर टू है तो वो two into two into two करेगा तो इसका जो रिजल्ट है वो एट आएगा और टू का जो क्यूब है वो एट होता भी है। तो इस तरीके से क्यू सी यू वेरिएबल के पास वन से लेके एन तक के सभी नंबरों का क्यूब स्टोर होता रहेगा और हमें उनके क्यूब को डिस्प्ले करना है तो हमें उसके लिए क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एस क्यू की जगह अभी हम सी यू लिख देते हैं, जिससे क्या होगा कि वो सारे क्यूब को डिस्प्ले कर देगा। तो यहाँ पे हमने देखा कि वन से लेके एन तक के जो सारे क्यूब हैं वो यहाँ से डिस्प्ले होंगे। चलो उसको रन करते हैं। हमने एफ आई प्रेस किया तो जैसे ही हम इसको रन करेंगे तो यहाँ पे हमसे नंबर मांग रहा है, तो हमने यहाँ पर नंबर डाला जैसे कि टेन। तो हमने जैसे टेन डाला तो यहाँ पर आप देख रहे होगे कि एक से लेकर टेन तक के सारे जो क्यूब हैं वो यहाँ पे डिस्प्ले हो गए हैं, वन का क्यूब, टू का क्यूब, थ्री का क्यूब। तो इस तरीके से हम वन से लेके उस नंबर तक के सारे क्यूब को डिस्प्ले कर सकते हैं। ठीक है, तो आई से क्या हो रहा है, तो आई से नंबर प्रिंट हो रहा है और सी यू से क्यूब। तो आशा करता हूँ ये पांचों जो प्रोग्राम है आपको For Loop के प्रैक्टिस के आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए फिर आगे कुछ और प्रोग्राम्स को लेकर आएंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।